पिछले आठ नव महने से पुरा विश्व कोरोना वैश्वीक महामारी से संगर्ष कर रहा है। इस वैश्वीक महामारी से निपटने के प्रयासों में संयुक्त राष्ट कहां है? एक प्रभाव साली रिस्पोंस कहां है? अध्यक्ष महवदय संयुक्त राष्ट की प्रतिक्रियाओं में बढ़लाओ, व्यवस्ताओं में बढ़लाओ, स्वरूप में बढ़लाओ, आज समय की मांग है। संयुक्त राष्ट का भारत में जो सम्मान है, भारत के 130 करोड से जादा लोगों का इस वैश्विक संस्तापर जो अटूट विश्वास है, वो आपको बहुत कम देशों में मिलेगा। लेकिन ये भी उतनी ही बड़ी सच्चाई है कि भारत के लोग संयुक्त राष्ट के रिफॉर्म को लेकर जो प्रोसेस चल रहा है, उसके पूरा होने का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। आज भारत के लोग किन्तित है कि क्या ये प्रोसेस कभी एक लॉजिकल एंड तक पहुँच पाएगा। आखिर कब तक भारत को संयुक्त राष्ट के डिसिजन मेकिंग स्ट्रक्चर से अलग रखा जाएगा। एक ऐसा देश जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। एक ऐसा देश जहां विश्वकी अठारा प्रतिसत से जादा जनसंख्या रहती है। एक ऐसा देश जहां सैंक्डो भाशाये हैं, सैंक्डो बोलियां हैं, अनेको पंथ हैं, अनेको विचारदारा हैं। जिस देश ने सैंक्डो वर्षों तक वैश्वीक अर्थेववस्ता का नेत्रुत्व करने, और सैंक्डो वर्षों की गुलामी दोनों को जिया है। अध्यक्ष महोदय, जब हम मजबूत थे, तो दुनिया को कभी सताया नहीं। अध्यक्ष महोदय, जिस देश में हो रहे परिवर्तनों का प्रभाव, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से प्रपड़ता है। उस देश को आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा।